Hello friends, welcome to Study Master. I hope you all are good. Friends, आज मैं आपके लिए Economy का टॉपिक लेकर आई हूँ। एक्चुअली मैं आपको आज बताऊंगी Economy होती क्या और वो कितने Economy कितने प्रकार की होती है। Economy का मतलब होता है अर्थशास्त्र, यानी कि अर्थशास्त्र क्या होता है और वो कितने प्रकार का होता है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपके पास हमारे जो न्यू लेक्चर के नोटिफिकेशन है वो मिलते रहें। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर और देखते हैं सबसे पहले कि Economy होता क्या है, यानी कि अर्थशास्त्र क्या होता है। अगर हम सिंपल बात, आसान सी भाषा में बात करें तो अर्थशास्त्र का मतलब होता है धन का अध्ययन। वैसे अगर हम देखें तो Economy वर्ड सुनते ही हमारे माइंड में एक चीज़ आती है कि पैसा, यानी कि Economy का मतलब होता है कि पैसे से कुछ रिलेटेड। ठीक है फ्रेंड्स, इस प्रकार से धन का अध्ययन करना है किसे कहते हैं? अर्थशास्त्र को कहते हैं। अगर हम इसकी भाषा देखें हिंदी में तो अर्थशास्त्र शब्दों में इस तरह कहा जा सकता है, सामाजिक विज्ञान का एक शाखा है जिसमें वस्तु एवं सेवाओं के उत्पादन के लेकर उत्पादन से लेकर विनिमय, वितरण एवं उपभोग का अध्ययन को अर्थशास्त्र कहते हैं। फ्रेंड्स, अगर मैं आपको सिंपल और इजी लैंग्वेज में समझाऊं तो अर्थशास्त्र यानी कि Economy का मतलब होता है वो नेटवर्क, वो सिस्टम जहां पर बहुत सारी वस्तुएं, बहुत सारी सेवाएं प्रोड्यूस की जाती है, बनाई जाती है और उन्हें आपस में आदान प्रदान किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अंदर बहुत पर्सन्स इन्वॉल्व होते हैं, बहुत एजेंट्स होते हैं, जैसे कि कोई भी इंडिविजुअल यानी कि हम लोग जो हम कंज्यूम करते हैं, जो हम इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे उद्योगपति, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस, सरकारें इसके अंदर सभी इन्वॉल्व होती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, I repeat कि मैं आपको फिर से समझा देती हूँ कि Economy का मतलब होता है कि वो नेटवर्क, वो सिस्टम जहाँ पर बहुत सारी प्रोड्यूसर होते हैं, चीज़ें बनाने वाले होते हैं, उन्हें बांटने वाले होते हैं, उन्हें यूज़ इस्तेमाल करने वाले होते हैं चीज़ों और सेवाओं को, उस नेटवर्क को हम क्या कहते हैं? Economy. वैसे फ्रेंड्स, Economy की जो मेजर सिस्टम्स है वो तीन तरह का होता है, तीन प्रकार की Economy होती है, capitalism, socialism, communism. But friends, अगर हम देखते हैं तो हम ये भी बोलते हैं कि रिच Economy, पुअर Economy, यानी कि गरीब अर्थशास्त्र, अमीर अर्थशास्त्र। इसका क्या मतलब होता है? रिच Economy का मतलब होता है जहाँ पर लोगों की जो आय है प्रति व्यक्ति वो बहुत ज़्यादा होती है, उनके जो रहने सहने का जो ढंग होता है, उनके पास जो चीज़ें होती है बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है, वो नई नई टेक्नोलॉजीज यूज़ करते हैं, नई नई टेक्निक्स यूज़ करते हैं चीज़ों को बनाने के लिए, और उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। अगर हम जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज़ होगी और यूएसए की बात करें तो वहाँ पर भी हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा रिच Economy है। अगर हम पुअर Economy की बात करें, इसका मतलब होता है कि जहाँ पर लोगों की जो आय है प्रति व्यक्ति वो बहुत कम होती है, जिसे हम पर कैपिटा इनकम कहते हैं, वो बहुत कम होती है। वहाँ पर चीज़ें जो जितने भी हमें रिसोर्सेज मिलते हैं, जितने भी मैन पावर है, लोग हैं, उनका प्रॉपर इस्तेमाल नहीं किया जाता, उन्हें अच्छे से रिसोर्सेज को यूज़ नहीं किया जाता, जिससे कि हमारी जो टेक्नोलॉजी है, जो टेक्निक्स हम यूज़ करते हैं किसी चीज़ को बनाने के लिए, वो बहुत इतनी ज़्यादा हाई लेवल की नहीं होती, इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती जो कि एक रिच Economy में यूज़ की जाती है। यहाँ पर गरीब लोग होते हैं, जनसंख्या बहुत ज़्यादा होती है, लोगों के पास जो काम करने के अवसर बहुत कम होते हैं, जिसे हम पुअर Economy कहते हैं। जैसे कि हम बोल सकते हैं कुछ एशियंस कंट्री होगी, कुछ अफ्रीकन कंट्रीज होगी, जिसे हम पुअर Economy बोल सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब इसकी बात करते हैं जो मेजर सिस्टम्स है उसकी बात करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं सोशलिस्ट Economy, यानी कि समाजवादी अर्थशास्त्र। समाजवादी अर्थशास्त्र होता क्या है? समाजवादी अर्थशास्त्र का मतलब होता है कि जितना भी जो वहाँ के रिसोर्सेज है, जो वहाँ की फैक्ट्रीज है, जो उद्योग है, जितना भी वो सब सब किसके हाथ में होता है? समाज के हाथ में होता है। समाज का मतलब सरकार के हाथ में होता है। जो वहाँ की सरकारें होती है वो अपने लोगों के हित के लिए काम करती है, उनके मुनाफे के लिए काम करती है। बट वहाँ पर ये होता है कि वहाँ पर कोई भी प्राइवेट या कोई भी पर्सनल उद्योगपति नहीं होता जो कि अपनी फैक्ट्री लगा सके, अपना उद्योग खोल सके, वहाँ पर ऐसा नहीं होता। इस Economy के अंदर, समाजवादी Economy के अंदर, समाजवादी अर्थशास्त्र के अंदर जितना भी कंट्रोल होता है पूरी स्टेट के ऊपर, वो किसका कंट्रोल होता है? सरकार का कंट्रोल होता है। सरकार क्या करती है? सरकार अपनी फैक्ट्रीज बनाती है, अपनी जो इंडस्ट्रीज खोलती है, उससे जो प्रॉफिट आता है वो लोगों के लिए यूज़ किया जाता है, लोगों की भलाई के लिए, उनके का उनके भलाई के काम कार्यों के लिए ये जो प्रॉफिट है इसे यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, इस Economy की अगर बात करें तो इसके अंदर जो लोगों की क्या डिमांड्स है, लोग क्या चाहते हैं, इस बात को नहीं देखा जाता। सरकार का क्या इंटरेस्ट है, इस बात को देखकर सरकार जो चीज़ें हैं, सेवाएं हैं, वो प्रदान करवाती है। बट इसमें ये होता है कि जो सरकार चीज़ें प्रदान करवाती है वो लोगों के फ़ायदे के लिए, लोगों के हित के लिए ही प्रदान की जाती है। ये जो सोशलिस्ट Economy है ये ज़्यादा यूएसएसआर में या चाइना में यूज़ की जाती है।
जैसे कि आप सबको पता है चाइना के अंदर भी जो एक ही पार्टी है जो सभी चीज़ों के ऊपर कंट्रोल करती है। फ्रेंड्स, इस Economy के अंदर ये भी हम कह सकते हैं कि वहाँ पर लोगों के पास जो इक्वली फाइनेंशियल स्टेट नहीं होती, वहाँ पर लोगों के पास इक्वल इक्वलिटी तो नहीं होती, बट वहाँ पर जो सरकार है वो लोगों को इतनी सेवाएं प्रोवाइड करवाती है कि उनके पास जो अवसर है सरकार के द्वारा दिए जाते हैं वो सभी लोगों के लिए एक समान होते हैं। वहाँ पर जो सरकार है, सरकार एक गारंटी देती है कि वहाँ पर हर एक पर्सन को, हर एक इंसान को, हर एक व्यक्ति को जो जॉब है वो मिलेगी, यानी कि उसे रोजगार दिया जाएगा। जो सोशलिस्ट Economy की सबसे अच्छी बात होती है कि वहाँ पर हर एक पर्सन को इक्वल जो बराबर अपॉर्चुनिटी दी जाती है, बराबर सबको एक समान समझा जाता है और सबको जो है जॉब प्रोवाइड करवाई जाती है। नेक्स्ट है कैपिटलिस्ट Economy. कैपिटलिस्ट Economy का मतलब होता है जहां पर उद्योगपतियों का राज हो, यानी कि वहां पर जो सरकार का कंट्रोल होता है वो बहुत कम होता है, ना के बराबर होता है। और जहां उद्योगपतियों का जो कंट्रोल है Economy के ऊपर कि क्या चीज़ बनानी है, किसे बांटनी है, किसको देनी है, ये सब किसका किसका राज होता है, इस सब पर उद्योगपतियों का राज होता है। इसमें ये कहा जाता है कि जो कैपिटल कैपिटलिस्ट Economy होती है, जो पूंजीवादी अर्थशास्त्र होता है, ये एक जो अमीर लोग होते हैं उनके लिए फ़ायदेमंद होता है और जो गरीब लोग होते हैं उनके लिए बहुत नुकसानदायक होता है। इसलिए जो हमारे गांधी जी है उन्होंने कहा था कि हम भारत में हमेशा समाजवादी Economy लाना पसंद करेंगे, हम कभी भी भारत के अंदर जो पूंजीवादी Economy नहीं लेकर आएंगे, पूंजीवादी अर्थशास्त्र नहीं लेकर आएंगे, क्योंकि हम अपने भारत के लोगों को एक समान अवसर देना चाहते हैं और सबके हित के लिए, सबके फ़ायदे के लिए काम करना चाहते हैं। बट अगर हम यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें, जैसे यूएसए हो गया, यूके हो गया, यूनाइटेड किंगडम हो गया, इन सभी कंट्रीज़ के अंदर कैपिटलिस्ट Economy यूज़ की जाती है। बट फ्रेंड्स, अभी जो ट्रेंड थोड़ा चेंज हो रहा है, क्योंकि कुछ जो क्राइसिस आए थे उनकी वजह से जब ये कैपिटलिस्ट Economy कंट्री है ये अब थोड़ा शिफ्ट करने लग गया है मिक्स Economy पर। फ्रेंड, इसके अंदर कोई भी कंपनी, कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी फैक्ट्री सरकार की नहीं होती, कोई भी उद्योग सरकार का नहीं होता। जितना भी सारा उद्योग होता है वो एक प्राइवेट पर्सन के पास होता है। जो लोग अपने प्रॉफिट के लिए काम करते हैं, वहाँ पर लोगों की भलाई के लिए कोई काम नहीं किया जाता। और जो लोग ये उद्योगपति होते हैं, ये वो सामान बनाते हैं जो लोगों की डिमांड होती है, जो लोगों को चाहिए होता है। अगर हम इसके कैपिटलिस्ट Economy की बात करें, इसे आगे भी दो तरह से डिवाइड किया जाता है। एक तो होती है डेवलप्ड और एक होती है अनडेवलप्ड।
ठीक है फ्रेंड्स, डेवलप्ड और अंडर डेवलप्ड होती है और एक प्लान्ड होती है और एक अनप्लान्ड होती है। डेवलप्ड इकोनॉमी वो होती है जहाँ पर सब कुछ लोगों की जो आय है, लोगों की जो इनकम है बहुत ज़्यादा होती है, लोगों के पास हर एक चीज़ होती है, उनके पास जो जॉब के रोजगार के जो अवसर होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं, वो वहाँ पर कोई भी बेरोजा बेरोजगार नहीं होता। वो नई नई टेक्नोलॉजीज, नई नई टेक्निक्स यूज़ करते हैं, जो नए प्रोडक्ट बनाने के लिए, नई चीज़ें बनाने के लिए उनके पास नई नई टेक्नोलॉजीज होती है, लोगों की इनकम बहुत ज़्यादा होती है, उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड होता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है और जो वहाँ के लोग होते हैं वो बहुत अमीर होते हैं। बट अगर हम अंडर डेवलप्ड की बात करें तो अंडर डेवलप्ड वो कंट्रीज़ होती है जिसे हम पुअर इकोनॉमी भी कहते हैं, जहाँ पर लोगों की इनकम बहुत कम होती है, वहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है और जो लोगों के पास जो रोजगार अवसर होते हैं बहुत कम होते हैं, वहाँ पर जो चीज़ें हैं, जो हमारे रिसोर्सेज हैं उनका भी प्रॉपर से इस्तेमाल नहीं किया जाता, मैन पावर है उसका भी अच्छे से हम यूज़ करके उसे अच्छे से यूज़ नहीं कर पाते हमारे पास क्योंकि टेक्नोलॉजी नहीं होती जिसके कारण हम अपने रिसोर्सेज को जो है प्रॉपर यूज़ नहीं कर सकते। एक होती है प्लान्ड और एक होती है अनप्लान्ड इकोनॉमी। प्लान्ड इकोनॉमी की जहाँ पर हर एक काम रूल रेगुलेशन से किया जाता है, हर एक चीज़ को जो एक सेट बनाए जाते हैं रूल्स रेगुलेशन के, उनके अकॉर्डिंग हम इकोनॉमी में काम करते हैं। और अनप्लान्ड इकोनॉमी वो होती है जहाँ पर कोई सेट नहीं होता, फ्री एंटरप्राइज की कोई भी अपना उद्योग लगा सकता है, कैसे भी लगा सकता है, कोई उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, कोई उसके ऊपर कोई रूल रेगुलेशन नहीं यूज़ करेगा, कुछ भी नहीं। इस प्रकार से ये अनप्लान्ड इकोनॉमी होती है। नेक्स्ट है फ्रेंड मिक्स्ड इकोनॉमी, जो कि हमारे कंट्री के अंदर है। मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब होता है एक प्राइवेट इकोनॉमी यानी कि capitalism economy plus socialism economy, दोनों को मिक्सअप करके एक नई इकोनॉमी बनाई गई थी जिसे मिक्स्ड इकोनॉमी कहते हैं। इसके अंदर होता है कि कुछ जो उद्योगपति, कुछ जो उद्योग होते हैं वो सरकार के हाथ में होते हैं, कुछ एंटरप्राइजेज होते हैं वो सरकार के हाथ में होते हैं और कुछ जो है प्राइवेट लोगों के हाथ में होती हैं। इसके अंदर होता है कि जो सरकार होती है वो जो अमीर लोग होते हैं उनसे, जो उद्योगपति होते हैं उनसे जो टैक्स इकट्ठा किया जाता है और जो लोगों के भलाई के लिए काम किया जाता है, यानी कि लोगों के लिए जो नई नई सरकार हमारी योजनाएं लेकर आती है उनके लिए जो टैक्स का जितना भी पैसा होता है वो उन योजनाओं के लिए यूज़, उन योजनाओं के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो इंडिया की इकोनॉमी है वो डेमोक्रेटिक सोशलिज्म इकोनॉमी है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर जो फ्रेंड्स हर एक के अधिकार के बारे में भी बात की जाती है। यहाँ पर थोड़ी कैपिटलिस्ट है, यानी कि आप अपना उद्योग लगा सकते हैं, बट जितना पर कोई उद्योग अपना लगा रहे हैं उसके ऊपर जितना भी कंट्रोल रहेगा वो सरकार का रहेगा। बट अगर हम बात करें मिक्स इकोनॉमी और दूसरी इकोनॉमी की जो सोशलिज्म इकोनॉमी है, सोशलिज्म इकोनॉमी के अंदर की कोई भी पर्सन है, कोई भी व्यक्ति है, वो अपनी कोई भी कंपनी या कोई इंडस्ट्री फैक्ट्री नहीं लगा सकता। बट हम मिक्स्ड इकोनॉमी के अंदर कोई पर्सन अपनी फैक्ट्री लगा सकता है, बट उसके ऊपर जो कंट्रोल है वो सरकार का होता है। यानी कि सरकार हमारे कुछ रूल्स बनाती है, कुछ रूल्स सेट करती है, कुछ लॉ बनाए जाते हैं जिसके अतिरिक्त जो है पर्सन अपनी जो फैक्ट्री को चला सकता है। अगर हम एग्जांपल की बात करेंगे, जैसे कि हमारी कंट्री है, इसके अंदर अगर कोई फैक्ट्री के लगाई है किसी पर्सन ने, उसके अंदर जो लेबर्स है वो काम कर रही है, उसके अधिकारों के लिए सरकार ने अलग से कानून बनाए हैं, लॉ बनाए हैं, जिसके कारण उनका जो हनन ना हो, उन लोगों के साथ जो बुरा बिहेव ना किया जाए, उन्हें भी उनके अधिकार को अधिकार उन्हें मिले। इस प्रकार से जो सरकार ने नए नए रेगुलेशंस लॉ बनाए हैं सबके लिए। सो फ्रेंड्स, मिक्स इकोनॉमी का यही मतलब है कि यहाँ पर जो प्राइवेट सेक्टर भी होता है, पब्लिक सेक्टर भी होता है और दोनों का मिक्सअप होता है। और यहाँ पर जो जितना कंट्रोल होता है, अगर कोई प्राइवेट कंपनी अपनी लगा रहा है तो उसके ऊपर सरकार ने कुछ रूल्स रेगुलेशन बनाए हैं, उन्हें फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पर कोई भी अपनी फैक्ट्री लगा सकते हैं उन रूल्स रूल्स को, लॉज को फॉलो करके। और फ्रेंड्स, इसके अंदर ये सबसे अच्छी बात होती है कि जो बहुत ज़्यादा रिच पर्सन होते हैं, उनसे जो उद्योगपति होते हैं, उनसे जो टैक्स इकट्ठा किया जाता है और जो टैक्स इकट्ठा किया जाता है वो लोगों की भलाई के लिए, जो सरकार नई नई योजनाएं बनाती है गरीब लोगों के लिए, उन योजनाओं को पूरा करने के लिए उस टैक्स का जो पैसा है उसे यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, ये तो थी आज के हमारा लेक्चर जिसमें हमने देखा कि इकोनॉमी क्या होती है और इकोनॉमी की कितने प्रकार की होती है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching and subscribe our channel Study Master.